है कि बहुत से स्टूडेंट्स जो पिछले पाँच से छः साल से प्रिपेयर कर रहे हैं, उनको अब ये बहुत बड़ी एक डिसअपॉइंटमेंट है कि अब वो फॉर्म तक नहीं भर सकते इस एग्ज़ाम का, कि शायद पीएससी जो है वो भी एज रिलैक्सेशन जो है वो ख़त्म कर रहा है। तीन या चार दिन पहले वो इतने खुश थे कि 257 सीट्स जो हैं वो एलजी सर ने रिकमेंड की हैं, तो आज वो बहुत डिसअपॉइंटेड है इस चीज़ को लेके कि वो ये एग्ज़ाम इवन कि उसके फॉर्म तक को फिल जो है वो नहीं कर कि Jammu Kashmir में और कोई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है सिर्फ गवर्नमेंट जॉब्स के अलावा। एक फैमिली की बहुत एस्पिरेशंस होती हैं कि वो अपने बच्चों को KAS ऑफिसर्स बनाएंगे, और सर ये एक बच्चों के लिए सिर्फ ये टाइम लॉस नहीं है, इसमें उनकी एनर्जी लगी है, उनके पैसे लगे हैं, उनके फाइनेंशियल लॉस है, बहुत इमोशनल लॉस है, क्योंकि एक माइंड सेट बना रखते हैं बच्चे कि हमने KAS का एग्ज़ाम देना है।
नमस्कार, आप लोग देख रहे हैं JK media और मेरे जितने भी Jammu Kashmir के युवा हैं उनके लिए ये खास वीडियो है। और आज इस वीडियो में मेरे साथ मौजूद हैं प्रीति शर्मा जी, जो कि डायरेक्टर हैं the officers में। और आज हम जिस बारे में बात करने जा रहे हैं ये हमारे अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए है, जो काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे हैं कि पीएससी KAS की जो पोस्टें हैं वो निकाले। हालांकि अब इसे Jammu Kashmir एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज कहा जाता है, जिसके लिए सुनने में ये आ रहा है, जो सोर्सेज के हवाले से ये हमें पता चल पाया है कि जो पीएससी है वो 257 के करीब जो है नई पोस्टें निकाल रही है। 2018 के बाद अब ये पोस्टें निकल रही हैं। हालांकि बीच में कुछ 70 से 80 पोस्टें निकाली गई थी, लेकिन 257 के करीब पोस्टें जो है अब निकल रही है, जिसका इंतज़ार सारे युवाओं को है। लेकिन यहाँ पर दिक्कत ये आ रही है कि सुनने में ये भी आ रहा है जो एक एज रिलैक्सेशन दी जाती है उसको कम किया जा रहा है, यानी कि जो सैंतीस साल यानी कि 37 इयर्स तक जो बच्चे इस एग्ज़ाम के अंदर जो है अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, उस एज रिलैक्सेशन को यहाँ पर ख़त्म किया जा रहा है। पाँच साल की जो एज रिलैक्सेशन मिलती थी अब उसको बत्तीस साल किया जा रहा है। ये यहाँ के बच्चों के के साथ जो है एक डिस्क्रिमिनेशन है, क्योंकि 2018 के बाद अगर पोस्टें आज निकली हैं तो उसमें बच्चों का कसूर नहीं है, उसमें यहाँ की ब्यूरोक्रेसी, यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ की सरकार का कसूर है। इसका खामियाजा, इन सालों का खामियाजा उन बच्चों को नहीं भुगतना पड़ना चाहिए जो जिन बच्चों की एज जो है आज बढ़ती जा रही है और वो बच्चे आज इस चीज़ में परेशान हैं कि ये एज रिलैक्सेशन क्यों ख़त्म हुई है। हम प्रीति जी से बात करेंगे, आप भी अपनी राय इस वीडियो में रख सकते हैं, इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं और अथॉरिटीज़ को टैग भी कर सकते हैं। प्रीति जी, ये एक बड़ा ही बर्निंग इशू है जो एज रिलैक्सेशन ख़त्म की की जा रही है, जो सुनने में आ रहा है। हालांकि अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि हो सकता है कि ये 370 के बाद और यूटी बनने के बाद इस तरह का करे। कितना डिस्क्रिमिनेशन होगा ये बच्चों के साथ और कितना मतलब जो यूथ है जो इंतज़ार कर रहा था इन पोस्टों के लिए, उनके साथ कितना ये अत्याचार है?
आ, सर सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये पूरा मैटर है क्या। वो ये है कि आ, हमारे जो जेके पी एस सी है वो थर्टी सेवन इयर्स जो है वो एज देती है ओपन मेरिट स्टूडेंट्स के लिए, कि जो भी फॉर्म भरते थे टू थाउजेंड एटीन में लास्ट सीट्स आई थी, तब तक स्टूडेंट्स जो थे वो थर्टी सेवन तक की एज तक ओपन मेरिट में ये भर सकते थे। लेकिन अब ये सुनने में आ रहा है कि जो ये S R O two seventy four है इसको गवर्नमेंट जो है वो स्क्रैप करने वाली है। दैट मीन्स कि जब ओपन मेरिट की जो स्टूडेंट्स है वो सिर्फ थर्टी टू ईयर्स तक जो है अब ये फॉर्म जो है वो भर सकते हैं। सर आ, सब इसमें तीन चीज़ें जो है वो नोटिस करने वाली हैं। सबसे पहले ये कि इन एग्ज़ाम्स में कभी भी रेगुलरिटी नहीं रही है। अगर आपने देखा होगा तो 2014 में सीट्स आती हैं, फिर 2016 में आती है, फिर 2018 में और अब जाके 2021 में आ रही हैं। लेकिन अगर हम ये बल्क देखेंगे कि ज़्यादा सीट्स कब आई थी तो वो सिर्फ 2016 में आई थी। उसके बाद सेवेंटी सीट्स आती हैं, कभी 51 सीट्स आती हैं। तो उसमें क्या होता है कि बहुत से स्टूडेंट्स जो पिछले पाँच से छः साल से प्रिपेयर कर रहे हैं उनको अब ये बहुत बड़ी एक डिसअपॉइंटमेंट है कि अब वो फॉर्म तक नहीं भर सकते इस एग्ज़ाम का। मैं खुद भी एसोसिएटेड हूँ काफ़ी स्टूडेंट से, being a mentor of this institution, मैं बहुत से बच्चों के साथ जो वो एसोसिएटेड हूँ और मैं देख रही हूँ कि वो बहुत डिसअपॉइंटेड हैं। जहाँ तीन या चार दिन पहले वो इतने खुश थे कि टू फिफ्टी सेवन सीट्स जो हैं वो एल जी सर ने रिकमेंड की हैं, तो आज वो बहुत डिसअपॉइंटेड है इस चीज़ को लेके कि वो ये एग्ज़ाम इवन कि उसके फॉर्म तक को फिल जो है वो नहीं कर पाएंगे। तो पहली बात तो ये कि ये इरेगुलरिटीज़ होती हैं। दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम 2020 की जब नोटिफिकेशन यूपीएससी की आई थी तब भी बच्चों की जो एज रिलैक्सेशन थी जो डोमिसाइल के बेसिस पे जे एंड के के स्टूडेंट्स को मिलती थी वो भी गवर्नमेंट ने जो थी वो स्क्रैप करती थी। तो वो भी एक डिसअपॉइंटमेंट था। उससे बड़ी मुश्किल से बच्चे अभी काफ़ी ग्रुप से या काफ़ी स्टूडेंट्स से जो उसके लिए भी अभी जो है वो मूवमेंट चला रहे हैं, लेकिन उससे वो बाहर आते एक और न्यूज़ जो है वो अभी फ्लोट कर रही है मार्केट में कि शायद पीएससी जो है वो भी एज रिलैक्सेशन जो है वो ख़त्म कर रहा है।
प्रीति जी, अ, सवाल ये भी खड़ा होता है कि इस इस एज रिलैक्सेशन के ख़त्म होने से हमारे जे एंड के के जितने भी एस्पायरेंट्स हैं उनको कितना नुकसान होगा, क्योंकि Jammu Kashmir के अंदर आप जानते हैं कि दूर दराज के इलाके, पहाड़ी इलाके, हर जगह को देखा जाता है और बर्फ़बारी में रास्ते कट जाते हैं। फोर जी की यहाँ पर प्रॉब्लम है, हम सारा हिंदुस्तान फोर जी इंजॉय कर रहा है, हमारे यहाँ पर फोर जी नहीं है। इन सारी चीज़ों को देखते हुए कितनी ज़रूरत है इस एज रिलैक्सेशन की जो यहाँ पर ख़त्म की जा रही है?
आ, सर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे नोटिस करने वाली है वो ये है कि Jammu Kashmir में और कोई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है सिर्फ गवर्नमेंट जॉब्स के अलावा। इनफैक्ट गवर्नमेंट जॉब्स भी जो है वो बिल्कुल रेगुलर रेगुलर बेसिस पे आती भी नहीं है। तो बच्चे जो है वो पूरी तरीके से गवर्नमेंट जॉब्स पे ही जो है वो डिपेंडेंट हैं।
और अगर कोई और अपॉर्चुनिटी नहीं है तो ऑब्वियसली सर जो KAS का एग्ज़ाम है ये एक बहुत प्रेस्टिजियस एग्ज़ाम है जिसके लिए बच्चे सालों साल जो हैं वो वेट करते हैं। तो अगर ये अपॉर्चुनिटी भी उनके हाथ से चली जाएगी तो मुझे नहीं लगता कि और कोई जॉब अपॉर्चुनिटी उनके लिए इस स्टेट में है।
हम्म।
यहाँ पे बात सिर्फ जॉब अपॉर्चुनिटी की भी नहीं, यहाँ की कंडीशंस की भी है। अगर आप इनफैक्ट यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस भी देखेंगे तो वो भी काफ़ी टाइम पे जो है वो फेवरेबल नहीं रहती हैं।
हम्म।
Six five to six months तक तो पूरा का पूरा लाइक कश्मीर वैली तो पूरी बंद ही रहती है।
बंद ही रहती है।
तो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट कि आप ऐसी सिचुएशन के अंदर अगर एक और डिसअपॉइंटमेंट बच्चों को मिलेगा। इनफैक्ट मेरे को तो ये लगता है कि डिसअपॉइंटमेंट का वर्ड यूज़ करने से बेटर है कि मैं सेटबैक का यूज़ करूँ, क्योंकि it it is really a setback, it is a setback for the students and the families who are associated with that students.
हम्म।
एक फैमिली की बहुत एस्पिरेशंस होती हैं कि वो अपने बच्चों को KAS ऑफिसर्स बनाएंगे, और सर ये एक बच्चों के लिए सिर्फ ये टाइम लॉस नहीं है, इसमें उनकी एनर्जी लगी है, उनके पैसे लगे हैं, उनके फाइनेंशियल लॉस है, बहुत इमोशनल लॉस है, क्योंकि एक माइंड सेट बना रखते हैं बच्चे कि हमने KAS का एग्जाम देना है। तो मेरे हिसाब से ऑन स्पॉट अगर इस तरह की कोई चीज़ें होती हैं या गवर्नमेंट इसको स्क्रैप करती है एज रिलैक्सेशन को, तो ये बहुत बड़ा सेटबैक रहेगा हमारी स्टेट के लिए।
बिल्कुल प्रीति जी। अ, मैम, अ, 2016 में जब 277 पोस्ट निकली थी, उसके बाद, अ, कुछ और पोस्टें निकलती हैं, और अब जो ये पोस्टें निकलती हैं, अ, इन इतने ए, जो, अ, इतने साल, अ, 2016 से लेके आज तक अगर 257 पोस्टें ये निकालते हैं, तो इतने सालों में जो हमारे एस्पायरेंट्स हैं उनकी अपनी चलो पढ़ाई तो कंटिन्यू रही, लेकिन एज तो नहीं रुकी।
राइट।
एज, एज उनकी बढ़ती गई, बढ़ती गई।
हम्म।
या तो ऐसा होता सरकार कुछ ऐसा करती कि भाई हम पोस्टें लेट निकाल रहे हैं तो आपकी एज यहीं पर हम 2016 के बाद ही उसी चीज़ को जो है हम लेंगे, लेकिन एज बढ़ती रही।
हम्म।
आज उन बच्चों के लिए कितना बड़ा मतलब, मतलब, अ, सेटबैक रहेगा अगर ये एज रिलैक्सेशन ख़त्म हो जाती है?
हाँ, मैंने आपको कहा ना सर कि मैं ऑलरेडी बहुत बच्चों के साथ एसोसिएटेड हूँ, तो ये उनके लिए setback like it is एक matter of their life basically.
हम्म। हम्म।
वो ऑलरेडी एक कुछ बच्चे, तो मैं आपको सच बता रही हूँ, इस जॉब के लिए कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने और कोई जॉब जो है वो ली ही नहीं, सिर्फ इस वजह से कि हमें जो है वो KAS करना है, क्योंकि स्टेट में एक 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 साइकोलॉजी बन जाती है कि हमारे पास और कोई ज़रिया तो है नहीं है, तो इसीलिए हम जो है वो KAS के लिए ही प्रिपेयर करेंगे।
ली हम्म।
अगर आप टेक्निकल बैकग्राउंड से बच्चों को, खासकर मैं अगर इंजीनियर्स की बात करूं, तो उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटी तो हमारी स्टेट में बिल्कुल नहीं है, है ना।
बिल्कुल भी नहीं,
उनको हमेशा क्या करना पड़ता है, स्टेट से बाहर ही जाना पड़े, चाहे एमएनसीज में जाएंगे या कहीं पे भी किसी भी इंडस्ट्रीज में वो जाएंगे, तो एक तो उनके पास तो बिल्कुल भी कोई चांस नहीं है यहाँ पे जॉब लेने का, और वो पूरी तरीके से डिपेंड।
बाहर
आप मुझे बताइए कि कोई ऐसा स्टूडेंट जिसने कोई प्रोफेशनल कोर्स किया हो, फिर आप उसको बोलो कि आप टीचर की जॉब ले लो या आप JKSSB की कोई जॉब ले, तो उनके लिए वो पॉसिबल हो ही नहीं सकता।
पॉसिबल।
उनके लिए एक लास्ट अल्टरनेटिव जो होता है वो KAS ही होता है। तो ये उन बच्चों के लिए जो प्रोफेशनल कोर्सेज कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत बड़ा सेटबैक है।
प्रीति जी, एक बिल्कुल आखिरी सवाल है। लेफ्टिनेंट गवर्नर की सरकार है यहाँ पर, मनोज सिन्हा जी। आप अ, इतना बड़ा इस इंस्टीट्यूट को चलाते हैं, कितने सारे बच्चे हर साल, मैं जब भी मिलता हूँ बच्चों से जो यहाँ से निकल के जाते हैं, आप क्या अपील करेंगे, मतलब कि इन बच्चों के लिए इनके साथ ये अन्याय ना हो, और अगर ऐसा कुछ सरकार सोच रही है, हालांकि अभी नोटिफाई नहीं हुआ है, तो क्या ऐसा कुछ, अ, मतलब ऐसा चीज़ ना सोचें बच्चों के लिए, आप क्या अपील करेंगे?
राइट। Uh, सबसे पहले तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ अथॉरिटीज़ से, स्पेशली एलजी सर से, कि यूटीज़, मैं मानती हूँ कि ये अब स्टेट नहीं है, ये एक यूटी है और यूटीज़ की अपनी कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम उनको ये देखना पड़ेगा कि वो रूल्स एंड रेगुलेशन क्या जे एंड के स्टेट पे अप्लाई होते हैं या नहीं है। हम रेस्ट ऑफ द यूटी से अपनी स्टेट, अपनी इस यूटी को कंपेयर नहीं कर सकते। तो अकॉर्डिंगली सर को यहाँ की सिचुएशंस, यहाँ की स्टूडेंट्स की सिचुएशंस, यहाँ का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस, यहाँ की जोग्राफिकल कंडीशन, सबको ध्यान में रख के, मुझे सिर्फ मैं इन पोस्ट की बात नहीं कर रही हूँ, मैं कह रही हूँ आगे जितनी भी आने वाली पोस्ट है, ये सब क्राइटेरिया गवर्नमेंट को जो है वो देखने पड़ेंगे। तो उस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली अगर ये कोई स्टेप लेते हैं तो वो बेनिफिशियल जो होगा वो स्टूडेंट्स के लिए भी होगा और सरकारों के लिए, क्योंकि यही आगे जाके जो स्टूडेंट्स है वो स्टेट को चाहिए, हमारी यूटी को चलाएंगे।
यूटी को चलाएंगे।
तो अगर आज का, आज की जनरेशन अगर डीमोरलाइज हो जाती है, आज की अगर जनरेशन डिसअपॉइंट हो जाती है, तो मैं नहीं, मुझे नहीं लगता कि नेक्स्ट जनरेशन जो है वो कंटिन्यूसली इस, इस इतने बड़े डेवलपमेंट की तरफ हम जा सकते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट को प्रेजेंट सिचुएशन को ध्यान में रख के कोई भी डिसीजन जो है वो प्रेजेंट सिचुएशन को, खासकर Jammu Kashmir की सिचुएशन को ध्यान रख में करना चाहिए और उनको रेस्ट ऑफ द स्टेट या रेस्ट ऑफ द यूटीज़ के साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए हमारी, हमारी स्टेट को।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रीति जी बात करने के लिए। प्रीति शर्मा जी जो कि डायरेक्टर हैं द ऑफिसर्स में, और इनके इंस्टीट्यूट्स हों या बाकी इंस्टीट्यूट हों, वहाँ से कई बच्चे जो हैं आई ए एस के एस करके निकलते हैं और ब्यूरोक्रेसी में आते हैं, स्टेट या यूटी को चलाते हैं। लेकिन आज सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि अगर पीएससी इन पोस्टों को एडवर्टाइज़ करती है आने वाले दिनों में और एज रिलैक्सेशन ख़त्म करती है, तो ये सबसे बड़ा सेटबैक रहेगा हमारे एस्पायरेंट्स के लिए, जिन्होंने खुल के 370 का सपोर्ट भी किया और आज 370 ख़त्म होने के बाद अगर ये एज रिलैक्सेशन भी ख़त्म हो जाती है तो उनके लिए अब कोई और नौकरी भी मायने नहीं रखे, क्योंकि जिन बच्चों ने अपने लिए यही सोचा होता है कि वो KAS और आईएएस की ही तैयारी करेंगे और लगातार पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन अगर ये जो उनके 37 एज है उसको 32 कर दिया जाता है, तो आप खुद सोच सकते हैं कि कितने बच्चे मैक्स, मतलब अगर आप एवरेज इनकी निकालें तो 60% बच्चे हैं जो बच्चे आज इन इस फॉर्म को भरने से रह रह जाएंगे। तो मेरी मेरी भी अपील है लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी से कि कृपया करके इस बारे में सोचें और कई सारे ऐसे जो डिसीज़न हैं जो ब्यूरोक्रेट्स बिना सोचे समझे लेते हैं उनके ऊपर भी थोड़ा सा नकेल कसें। जिस तरह से पिछले दिनों एग्रीकल्चर की पोस्ट का डिसीज़न लिया गया और बाद में उनको विड्रॉ किया गया, इस तरह के डिसीज़न अगर कोई ब्यूरोक्रेट ले रहा है तो एलजी साहब थोड़ा सा उन ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर भी नकेल कसें कि इस तरह के डिसीज़न जो है जे एंड के यूटी के फेवर में नहीं है। देखते रहें JK media. आशीष कोहली, कैमरामैन अशोक चौधरी जी के साथ JK media के लिए धन्यवाद। जय हिंद।